Hi all, welcome to Merasyllabus. अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my YouTube channel. आज की वीडियो में बच्चों शुरू करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ exercise 2.5 का। तो सेवन्थ क्वेश्चन कहता है evaluate the following using suitable identities. तो ऐसे क्वेश्चंस हम पहले भी कर चुके हैं जो मैंने लास्ट वीडियो में बताया था एक्स प्लस वाई की क्यूब का, तो उसी से रिलेटेड ये रहने वाले हैं। इसमें आपको ये नहीं करना है बच्चों कि अगर आप करने लग जाओ जैसे 99 मल्टीप्लाई 99 मल्टीप्लाई 99, ये बहुत लंबा हो जाएगा, तो हमें ये फॉर्मूला नहीं यूज़ करना है, हमें सिंपल आइडेंटिटीज यूज़ करके इसको सोल्व करना है। तो चलिए देखते हैं कैसे करना है। इसको मैं बच्चों ऐसे लिख सकता हूँ, 100 माइनस वन का होल क्यूब, इसको मैं लिख सकता हूँ। तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में पढ़ाया था ए प्लस बी का होल क्यूब, तो वो क्या था, a cube plus b cube plus three a b into a plus b, ये मैंने पढ़ाया था। तो वही चीज़ हो गई, यहाँ पे ए क्या हो गया, ए हमारा हो गया हंड्रेड और बी हमारा क्या हो गया माइनस वन। अब हमें सिंपल इन वैल्यूज़ को कहाँ रखना है, इस फॉर्मूले में पुट करना है। तो यहाँ तो क्या हो जाएगा हंड्रेड माइनस वन का होल क्यूब, और यहाँ क्या हो जाएगा ए क्यूब, ए हमारा क्या है हंड्रेड, तो इसकी cube plus b cube, b हमारा क्या है वन, तो माइनस वन की cube plus three into a, a हमारा है हंड्रेड इंटू बी, बी हमारा है one into a plus b, a हमारा हंड्रेड और बी हमारा माइनस वन, ये हो गया। अब इसको सोल्व कर लीजिए, तो ये क्या हो जाएगा वन और हंड्रेड तो ये है ही, फिर दो जीरो, फिर दो जीरो, इसको खोलेंगे तो ये आ जाएगा। आप देखो वन का क्यूब क्या होता है वन, लेकिन माइनस है तो माइनस वन आ जाएगा। यहाँ पे देखो three multiply hundred, three hundred, three hundred को माइनस वन से करेंगे तो माइनस थ्री हंड्रेड, ठीक है। और अंदर क्या रह गया नाइन्टी नाइन। अब यहाँ से इसको सोल्व कर लीजिए तो ये क्या आ जाएगा, इसमें से जाएंगे तो ये कितनी है, ये बच जाएगा nine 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 and nine, ठीक है, minus three hundred multiply ninety nine, ये बच गया। जब आप इसको सोल्व कर लोगे कंप्लीटली तो बच्चों जो हमारे पास आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा nine seven zero two nine nine, ये आपका आंसर आ जाएगा। आपको सिंपली इसको सोल्व करना है आगे, ठीक है। तो ये हमारा हो गया फर्स्ट ऑप्शन। तो नेक्स्ट है हमारा सेकंड, इसमें क्या दे रखा है वन जीरो टू। तो बच्चों इसको कैसे लिख सकता हूँ मैं, अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो मैं इसको हंड्रेड प्लस टू का क्यूब लिख सकता हूँ, ठीक है। और ये फॉर्म कौन सी बन गई, ये बन गई हमारी ए प्लस बी का whole cube. तो ये क्या पड़ा है, A cube plus B cube plus three A B into A plus B. तो यहाँ से हमारे पास ए अब हमारा है हंड्रेड और बी हमारा क्या है टू। वैल्यू पुट करेंगे तो ये हम लिख देंगे हंड्रेड प्लस टू का whole cube is equal to A cube, A हमारा है हंड्रेड तो हंड्रेड का क्यूब प्लस बी हमारा है टू तो टू का cube plus three into hundred into two into A plus B hundred plus two. तो ये हमारा क्या, हंड्रेड को हमको थ्री बार मल्टीप्लाई करना है तो ये जीरो कितनी हो जाएंगी सिक्स, तो one two three four five and six plus two की पावर थ्री क्या होता है एट होता है बच्चों, प्लस ये क्या हो गया hundred multiply three, three hundred, three hundred multiply two, तो ये हो गया हमारा सिक्स हंड्रेड और ये है हंड्रेड प्लस टू। तो इसको जब सोल्व करेंगे प्लस एट, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये क्या हो जाएगा सिक्स टू ज़ीरो और ये two zero plus six two ज़ा ट्वेल्व और टू ज़ीरो, ठीक है। तो जब आप इसको कम्प्लीटली ऐड करोगे सिंपल तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा one zero six one two zero and last में क्या है एट। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तो ऐसे आपका पार्ट टू हो गया सिक्स्थ का। अब देखते हैं हम थर्ड। थर्ड में इन्होंने क्या दिया बच्चों, थर्ड में इन्होंने दे दिया नाइन नाइन एट, मतलब ये कितने से कम है, ये थाउजेंड से कम है। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ वन थाउजेंड माइनस टू और ये क्या हो गया होल क्यूब, ठीक है। तो ये भी फॉर्मूला बन गया ए प्लस बी का होल क्यूब। कैसे लिखते हैं, A cube plus B cube plus three A B into A plus B, ये लिखते हैं बच्चों। तो यहाँ पे हमारे पास ए क्या है, ए हो गया वन थाउजेंड और बी हो गया हमारे पास minus two. Simple value put करो, माइनस टू का whole cube is equal to A cube, A मतलब थाउजेंड प्लस बी क्यूब मतलब माइनस टू की cube plus three into thousand multiply minus two, और ये क्या हो जाएगा थाउजेंड माइनस टू। अब इसको सिंपली सॉल्व करना है तो इसकी कितनी जीरो आ जाएंगी, ये हो जाएगा थाउजेंड तो है ही, फिर एक क्यूब की कितनी आएंगी और फिर एक क्यूब, ये आ जाएगा माइनस एट, ठीक है। तो थ्री थाउजेंड मल्टीप्लाई टू, ये क्या हो जाएगा माइनस का सिक्स थाउजेंड, और अंदर क्या है थाउजेंड माइनस टू है अंदर। तो इसको सोल्व कर लीजिए तो ये एज it is आ जाएगा माइनस एट, इसको अंदर मल्टीप्लाई करिए तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स वन जा सिक्स, इसकी थ्री जीरो और इसकी थ्री जीरो, माइनस को माइनस से करेंगे तो ट्वेल्व और थ्री जीरो। अब इसको बच्चों जब आप सोल्व कर लोगे तो ये आ जाएगा nine nine four zero double one nine nine two. आप इसको सिंपल एक बार सब्ट्रैक्ट करके देखना, फिर भी नहीं होता है तो एक बार कमेंट कर देना। तो यहाँ पे आपका सेवन्थ क्वेश्चन बच्चों कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पे एट्थ क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। एट्थ इसने दे दिया factorise each of the following. तो हमें इसका जो एक्सप्रेशन दे रखा है इसको हमें फैक्टर बनाना है। तो आ, देखो हमें बताना है कि किस आइडेंटिटी के बेस पे इसको हम फैक्टराइज कर सकते हैं। तो देखो अगर मैं इस टू एट ए क्यूब को क्या मैं लिख सकता हूँ, टू ए की पावर थ्री ये लिख सकता हूँ। जब इसको खोल सॉल्व करेंगे तो एट ए क्यूब आ जाएगा प्लस, ठीक है, प्लस बी क्यूब को मैं क्या लिख सकता हूँ, बी की पावर थ्री लिख सकता हूँ, ठीक है। आप देखो यहाँ पे ट्वेल्व ए स्क्वायर, तो मैं इसको लिख सकता हूँ थ्री इंटू ए क्या लिया हमने, टू ए हो गया, तो twice a square multiply b ये लिख सकता हूँ, ठीक है, प्लस ये क्या है three into twice a into b square, यही हो गया। अब देखो जब आप इसको ओपन करोगे तो टू ए की पावर थ्री क्या होगा, एट क्यूब, बी को क्यूब बी क्यूब, और थ्री मल्टीप्लाई टू सिक्स इसको स्क्वायर, थ्री मल्टीप्लाई टू ए उसको ओपन करोगे तो बच्चों फोर ए आज फोर ए स्क्वायर है, फोर ए स्क्वायर को थ्री से करोगे तो twelve a square b plus three multiply two six a b square, ये हो गया। तो इसको आप क्या लिखोगे, टू ए की क्यूब प्लस बी की cube plus three into two a square b plus three into two a b square, ये हो गया यहाँ पे। तो ये आपका जो formula two a plus b की होल क्यूब मैं इसको लिख सकता हूँ, क्यों, क्योंकि आपने क्या पढ़ा था, ये क्या होता है ए प्लस बी की क्यूब आपने क्या पढ़ी थी, a cube plus b cube plus three a b into a plus b. तो जब आप इस पोर्शन को सोल्व करते हो तो क्या देगा, three into a square b, तो ये क्या है three into a square b, अब ये क्या three into a b square, three into a b square, यही हो गया। तो ये कौन सी सी आइडेंटिटी यूज करके एक्सप्रेशन बनाया है, ये हो गया ए प्लस बी की आइडेंटिटी क्यूब का, ठीक है। तो ये हमारा कौन सी आइडेंटिटी है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सी आइडेंटिटी यूज हुई बच्चों, ए प्लस बी की क्यूब का। अब देखते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्या है, एक्सप्रेशन दिया हमें eight a cube minus b cube minus twelve a square b plus six a b square. तो देखो इसको कैसे करेंगे, वही सिंपल हमें क्या है, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ टू ए की पावर थ्री इसको कैसे लिख सकता हूँ, माइनस बी की पावर थ्री लिख सकता हूँ। आप देखो माइनस, फिर वो क्या थ्री इंटू ए, ए क्या है हमारा टू ए, तो टू ए का स्क्वायर होता है, और वो क्या हो गया, ये कर रखा है इंटू बी, बी क्या है हमारा बी है, ठीक है। उसके बाद क्या दे रखा है प्लस, इसको कैसे लिख सकता हूँ थ्री इंटू ए, ए हमारा क्या है two A into B square, तो बी हमारा क्या है बी, तो ये हमारा ये हो, ठीक है। अब इसको हम क्या हो गया टू ए की पावर थ्री माइनस बी की power three minus three two A square B plus three into two A into B square, यही हो गया। तो ये हम जानते हैं किसका फॉर्मूला बन गया, ये तो हमारा बन गया टू ए माइनस बी की होल क्यूब का, ये बन गया। तो या तो आप इसको ऐसे लिख लीजिए या क्या लिखोगे two A minus B, two A minus B और फिर टू ए माइनस बी, तीन बार लिख सकते हैं। तो ये किस आइडेंटिटी को यूज करके एक्सप्रेशन बनाया, ये आइडेंटिटी होगी हमारी x माइनस वाई की होल क्यूब, ये आइडेंटिटी हो गई बच्चों। क्यों, क्योंकि इसको जब हम ओपन करते हैं तो क्या आता है x cube minus y cube minus three x square y plus three x y square, यही आती है। तो इस आइडेंटिटी का यूज करके और ये बना एक्सप्रेशन, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा सेकंड ऑप्शन, ठीक है। तो अब देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है twenty seven minus one twenty five A cube minus one thirty five A plus two two five A square. तो इसको भी आपको सोल्व करना है। ट्वेंटी सेवन किसका होता है बच्चों, थ्री की क्यूब होती है, इसको ऐसे लिख दिया, minus one twenty five that means five की क्यूब एंड ये ए की क्यूब, तो इसको मैं ऐसे लिख दूंगा, minus three into A, A क्या है, ये हो गया थ्री का स्क्वायर और मल्टीप्लाई फाइव ए, यही हो गया, plus three into A, A हमारा क्या है थ्री है, इंटू बी, तो बी हमारा क्या है फाइव ए का स्क्वायर, तो इसका क्या बन गया थ्री की क्यूब माइनस फाइव ए की cube minus three into three का square multiply five A plus three into three into five A का स्क्वायर। तो ये क्या फॉर्मूला बन गया हमारा, ये बन गया थ्री माइनस फाइव ए की होल क्यूब। या तो इसको आप ऐसे लिख लीजिए या फिर इसको क्यों, जब क्योंकि इसको ओपन करोगे तो यही आएगा। क्यों थ्री क्या होता है ये formula, A cube, A cube में थ्री की क्यूब माइनस फाइव ए की cube minus three A square B plus three A B square, यही हो गया। तो ये कौन सी आइडेंटिटी हो गई, आइडेंटिटी कौन सी हो गई बच्चों, एक्स माइनस वाई की क्यूब, ये आइडेंटिटी यूज की है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया थर्ड। अब देखो फोर्थ, फोर्थ क्या कहता है, फोर्थ में भी इन्होंने दिया सिक्सटी फोर ए क्यूब, तो सिक्सटी फोर हमारा किसका होता है, फोर का, तो इसको मैं लिख सकता हूँ फोर ए की क्यूब माइनस इसको थ्री बी की क्यूब, ये लिखा जाएगा, minus three multiply A square, तो ए हमारा क्या है four A into B, B हमारा क्या है थ्री बी, ठीक है, plus three into A, A हमारा क्या है four A, B square, B हमारा क्या है थ्री बी, इसका स्क्वायर, ये हो गया। तो ये हम हम सोल्व करेंगे तो आ जाएगा four A cube minus three B cube minus three four A square into three B plus three into four A into three B square. तो ये फॉर्मूला बन गया A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square. तो ये कौन सा बन गया, four A minus three B का होल क्यूब, ये बन गया। और आइडेंटिटी कौन सी हो गई, आइडेंटिटी यूज्ड कौन सी हो गई बच्चों, एक्स माइनस वाई की होल क्यूब, ये आइडेंटिटी यूज करके ये एक्सप्रेशन बचा है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया फोर्थ क्वेश्चन। अब देखते हैं फिफ्थ। तो फिफ्थ देखो बच्चों, फिफ्थ भी सेम है, यहाँ पे ए बी की जगह पी दे दिया इन्होंने, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। आप लोग देखो इसको कैसे करोगे, इसको करोगे ट्वेंटी सेवन को लिखोगे थ्री और ये क्या दे रखा है पी, तो इसको हो गया three P whole cube minus one upon two one six किसका होता है बच्चों, सिक्स का होता है ये, ठीक है, तो इसको क्यूब लिख सकते हो, minus three multiply A square, A क्या है हमारा थ्री पी का whole square multiply B, B क्या है हमारा वन अपॉन सिक्स, उसके बाद है प्लस, तो ये क्या जाएगा थ्री ए, ए क्या है हमारा three A, B square, B हमारा क्या है वन अपॉन फोर का फोर, बी हमारा है वन अपॉन सिक्स, तो ये हो जाएगा इसका स्क्वायर, ये आ जाएगा। तो यहाँ से इसको सोल्व कर लीजिए, थ्री पी की whole cube minus one upon six की whole cube minus three into A square, three P का square multiply one upon six plus three into three A into one upon six का होल स्क्वायर, ये आ जाएगा। तो ये आइडेंटिटी कौन सी होगी, A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square, ये हो गया three P minus one upon six की होल क्यूब। जब आप इस फॉर्मूले के ओपन करोगे तो क्या आ जाएगा, यही आएगा। तो यहाँ पे आइडेंटिटी यूज्ड क्या हो गई बच्चों, x माइनस वाई की होल क्यूब। यही आइडेंटिटी यूज हुई है, इसी आइडेंटिटी को यूज करके ये बनाया गया। तो बच्चों आज की वीडियो में केवल इतना ही रखते हैं, जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन सोल्व करेंगे और जो अगले वीडियो का लिंक है वो इसके डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तब तक के लिए गुड बाय।